यूपी के बारा बंग की पहुचे पूर्वा मंत्री शिवपाल सिंग यादों ने प्रदेश की भाजपा सरकार के खिलाब जम कर हमला बोलने के साथ समाजवादी पार्टी पर भी जम कर हमला बोला सिवपाल सिंग यादों ने समाजवादी पार्टी में अपनी पार्टी के बिलाए की अफवा पर बिराम लगाते हुए कहा कि 2022 में उनका प्रयास होगा कि हम सत्ता में रहें बिल्लय के सवाल पर उन्होंने कहा कि हमारा किसी में बिल्लय का सवाल ही नहीं गटबंदन हो सकता है और गटबंदन वही होगा जहां उन्हें सम्मान मिलेगा देखें हमारे पार्टी का सहित हन्य काम हो रहा है और दो हजार पारिस की तैयारी है और अमारे यह तैयारी है कि दो हजार वाइस में गटबंदन होगा या मर्ज होगा परटी का अजया कि मर्च किसी से होगानीक कैटमंन नहीं होगा जहां शम्मान मिलेगा किसी संमाज को इंतक जए तहर Keatsim swamp और किसे कॉर्ट्यों होगा किसा कार्फंदन करेंगे अगर सम्मान मिलेगा तो किसस्तान ग...? क्या सपा से सम्मान नहीं मिला है यह तो आप सब लोग समझते हैं जैसा है अब है कुछ ठीक में अब है अब ही मंत्री यहां पर लोग निर्मार मंत्री भी आए थे बड़े-बड़े दावे क्लिए गध्धा मुक्ति कहा पूरी तरीके से मिनिस्टर भी रहे है कहीं पर भी करकें बन नहीं जैंप मुक्ति कहाँ हो रहा है कहीं काम काम में बड़े कादेश का हम थे में छाण की काम पना हो रहा है लेकिन समय ड Euch उनुप है जाख कमें कि इस प हां में यह रहे हमें तकी समय बता रहे हैं इतना अच्छा काम किया सरी आप हुए तो जब 2022 का चुना हो आएगा, तो जन्ता बताएगा.